Assalamu alaikum. Aaj मैं आपके साथ chicken spring roll की recipe share करूँगी और इसकी जो शीट होती है वो भी हम घर पे बनाएंगे। तो चलिए फिर इसको बना लेते हैं। सबसे पहले हम शीट के लिए Dough लगा लेंगे। 2 cup मैंने Maida ली है और 1/4 cup Courn flour. अब इसमें हाफ़ tea spoon डालेंगे Namak और 2 table spoon Oil. मिला लेंगे इनको। अब इसमें थोड़ा-थोड़ा पानी डालकर इसका आटा गूंद लेंगे। जिस तरह से हम रोटी के लिए आटा गूंदते हैं उससे थोड़ा सा सख्त गूंदेंगे। थोड़ा सा इस पर Oil लगा देंगे और इसको 15 से 20 मिनट के लिए रेस्ट के लिए रख देंगे। इधर हम Stuffing तैयार कर लेंगे। तो पैन में मैंने ये 2 table spoon Oil लिया है। अब इसमें हाफ़ tea spoon डालेंगे Lehsun Adrak ka pest और इसको कुछ सेकंड पका लेंगे। 1 cup boil और shred किया हुआ चिकन लिया है। तो चिकन में थोड़ा सा Namak डालकर बॉईल कर लिया था और फिर इसको shred कर लिया है। और अब इसमें 1 cup डालेंगे बारीक कटी हुई Patta gobhi और इसी के साथ अब हम इसमें आधा cup डालेंगे ग्रेट की हुई Beetrout यानी चुकंदर। आप इसकी जगह गाजर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। सब्जियां जो भी आपको पसंद हो वो आप इसमें डाल दें। और अब इसमें आधा cup डालेंगे Hari pyaz। आपके पास Hari pyaz नहीं है तो आप इसमें जो घर में रेगुलर प्याज इस्तेमाल करते हैं वो डाल दें। 2 से 3 बारीक कटी हुई Hari mirch डालेंगे और कुछ सेकंड इन्हें स्टर फ्राई कर लेंगे। अब इसमें कुछ मसाले डालेंगे। हाफ़ tea spoon डालेंगे Kali mirch का पाउडर और हाफ़ tea spoon kuti हुई laal mirch। बहुत ज़्यादा मसाले इसमें नहीं जाते, बस लाइट से ही मसाले जाते हैं। और हाफ़ tea spoon डाल देंगे इसमें Soya sauce और हाफ एक tea spoon डालेंगे इसमें Sirka। आप सिरके की जगह नींबू के जूस का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। थोड़ा सा Namak डाल देंगे और मीडियम फ्लेम पे 1 मिनट कवर करके सब्जियों को पका लेंगे। देखिए 1 मिनट हो गई है। बहुत ज़्यादा हमें इन्हें नहीं पकाना, हल्का सा क्रंच इसमें बरकरार रहे इतना ही पकाएंगे। और अब गैस को बंद कर देंगे। बारीक कटा हुआ Hara dhaniya डाल देंगे और इस मिक्सचर को ठंडा होने के लिए साइड में रख देंगे। इधर हमारे Dough को रखे हुए भी 15 मिनट हो गए हैं और इसमें से एक पेड़ा लेंगे बड़ा सा। रोलिंग सरफेस पे Maida डस्ट करेंगे और इसको बेल लेंगे। और इस तरह से कोई भी बाउल या फिर छोटी कटोरी ले सकते हैं आप। और इस तरह से इसकी छोटी-छोटी पूरियाँ बना लेंगे।
एक्स्ट्रा आटा निकाल देंगे और इस पर Oil लगा देंगे। अब इस पर Maida डस्ट कर देंगे और अब एक शीट के ऊपर दूसरी शीट रख देंगे। आप ये नहीं करना चाहते तो थोड़े थोड़े से आ, मतलब छोटे छोटे आप पेड़े ले लें और उनको इस तरह से बेल कर कर सकते हैं आप, या फिर इस तरह से कर लें जैसे मैंने किया है। अब इसको बेल लेंगे और कुछ सेकंड के बाद इसको टर्न कर देंगे। और गैस का फ्लेम देखें मैंने ये मीडियम पे किया हुआ है, बहुत ज़्यादा तेज़ पे हमें इनको नहीं सेकना। और इस तरह से देखें ये शीट निकल गई है, दूसरी शीट भी निकाल लेंगे इसी तरह से। गैस का फ्लेम बिल्कुल स्लो होना चाहिए, नहीं तो जो शीट है ये जैसे रोटी होती है इस तरह से इस पर हो जाएगा, चिट्टी आ जाएगी। अब नाइफ़ से इसके जो एजेस हैं वो निकाल लेंगे। तो देखिए ये हमारी स्प्रिंग रोल की शीट बन गई है। और इसी में से बीच में से कट करेंगे तो ये हमारे जो समोसे बनाते हैं उसकी शीट बन गई है। आप इनको आठ से दस दिन के लिए फ्रीज़ में रख सकते हैं स्टोर करके। अब कुछ शीट को मैंने इस तरह से बना लिया है। थोड़ी सी Stuffing रखेंगे इस पर और इसको रोल कर लेंगे। और देखिए मैंने थोड़े से पानी में एक table spoon Maida को घोल दिया था। इसका घोल लगा देंगे इस पर और इसको अच्छे से फोल्ड कर देंगे। एक बार फिर से देख लें। तो जितनी Stuffing भी आप इसमें भरना चाहते हैं आप रख सकते हैं। Stuffing आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं। ग्लो लगा देंगे इस पर और इसको अच्छे से फोल्ड कर देंगे और इस तरह से सभी रोल बना के तैयार कर लेंगे। यहाँ हमने Oil को मीडियम गरम कर लिया है। अब इसमें ये रोल डाल देंगे और इनको अच्छा सा कलर आने तक फ्राई कर लेंगे। तो देखिए दो मिनट के बाद इसकी साइड को टर्न करेंगे। बहुत ही खूबसूरत से हमारे ये रोल फ्राई हो गए हैं और इनको निकाल लेंगे। बहुत ही क्रंची और बहुत ही करारे हमारे ये रोल बने हैं। और देखें इसकी जो Stuffing है बिल्कुल अंदर तक भरी हुई है। आप इसको एक बार ज़रूर ट्राई करें, इंशाल्लाह ये आपको पसंद आएंगे। Recipe अच्छी लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें और अगर चैनल पे पहली बार आएँ तो चैनल को सब्सक्राइब करें। अल्लाह हाफिज़।